नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धीरेन्द्र और आप देख रहे हैं Comics Animal. दोस्तों, इस संसार में क्षेत्र कोई सा भी हो, नए खिलाड़ी का मैदान में उतरना अक्सर एक रोचक विषय बन जाता है। मतलब लोगों की जो पॉपुलर इमेजिनेशन होती हैं उसको कैप्चर करने में नए खिलाड़ियों का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान रहता है। वो शायद इसलिए भी क्योंकि उनके आगमन के साथ ही जन्म लेती हैं नई संभावनाएं, नई उम्मीदें और एक विश्वास नए सुनहरे उज्जवल भविष्य का। तो आइए आज मैं बात कर रहा हूँ ऐसी एक नए पब्लिशिंग हाउस की, नए कॉमिक्स पब्लिशिंग हाउस की। Chitragaatha नाम से एक नया पब्लिशिंग हाउस मैदान में उतरा है और ये उसकी पहली प्रस्तुति है जिसका नाम है World War three a philosophical conflict, अर्थात एक दार्शनिक द्वंद्व। इसको आप वैचारिक लड़ाई भी कह सकते हैं, मतलब ये इसका सबटाइटल है। और आज हम देखते हैं कि ये जो नवीनतम प्रस्तुति है इस नए कॉमिक्स पब्लिशिंग हाउस की, ये एफर्ट कितना शानदार, कितना जानदार रहा है। चलिए बात करते हैं। Chitragaatha पब्लिशिंग हाउस की तरफ से आई है ये पहली सौगात। इसका फ्रंट कवर देखिए आप, काफ़ी सुंदर बन पड़ा है और इसके पीछे हाथ है पुनीत शुक्ला और हरेंद्र सिंह सैनी का। आइए अब इस टी नई टीम के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। स्टोरी लिखी है प्रतीक भट्टाचार्य और अंशुदीप धोसिया ने। स्क्रिप्ट और आर्ट डायरेक्शन का काम भी अंशुदीप धोसिया ने ही देखा है। आर्ट वर्क अमित एल्बर्ट का है। कलर इफेक्ट्स हैं हरेंद्र सिंह सैनी के। फ्लैट कलर्स का जो इस्तेमाल हुआ है उसके पीछे हाथ है पंकज देवरे, ख्याति मंगला, आयुष शाह और हरेंद्र सिंह सैनी का। लेटरिंग, ग्राफिक डिज़ाइन और एडिटिंग का काम देखा है रवि राज आहूजा ने। इंग्लिश ट्रांसलेशन है अश्विन कलमाने का। चीफ एडिटर है अनादि अभिलाष। और फ्रंट कवर के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ, काफ़ी खूबसूरत बन पड़ा है। दोस्तों, अगर इस कहानी के बारे में मुझे बात करनी हो तो मैं कहूँगा कि ये जो comic book है तो इसकी जो स्टोरी टेलिंग है उसका जो अंदाज़ बयां है वो थोड़ा डिफरेंट है। और इस अंदाज़ बयां को, इस स्टाइल को हमारे लिटरेरी वर्ल्ड में एक टर्म के थ्रू डिफाइन किया जाता है। वो टर्म है एलेगोरी। सो एलेगोरी का मतलब होता है ये बेसिकली एक नैरेटिव स्टाइल है जिसमें कि हम किसी स्टोरी, किसी प्ले या किसी पिक्चर के माध्यम से अगर कोई कहानी बता रहे हैं तो उसमें जो पात्र और घटनाएं होती हैं वो एक सिंबल के तौर पे इस्तेमाल की जाती हैं जो कि एक आइडिया या फिर कोई फिलोसॉफी को रिप्रेजेंट करता हो। फॉर एग्जांपल वो आइडिया हो सकता है डेथ का, ट्रुथ का या फिर डेस्टिनी का। सो इसी तरीके से कुछ पात्र इस कहानी में भी हैं जो एक एक आइडिया को रिप्रेजेंट करते हैं और पूरी कहानी के दौरान आपको इंगेज रखते हैं, मतलब आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है कि ये कहानी कहना क्या चाह रही है, क्योंकि ये एक और स्टाइल को फॉलो करती है जो एलेगोरी मतलब इस स्टाइल में अक्सर यूज़ किया जाता है। वो होता है कि कहानी दो स्तर पे चलती है। पहली जो आपके सरफेस लेवल पे स्टोरी चल रही है, जैसे कि आप देख रहे हैं मतलब जब आप जिन पात्रों को देखते हैं एज it is अगर आप ज़्यादा सोचें ना तो जो जिस लेवल पे चल रही है तो उसको सरफेस लेवल कहा जाता है। और दूसरा होता है एक सिंबॉलिक लेवल पे, सांकेतिक तौर पर वो कहानी, दूसरी कहानी चल रही होती है। सो, एक जो आप वस्तुतः जैसा देख रहे होते हैं किरदारों को, वो वैसे चल रहे होते हैं, जो भी वो एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं, जो भी इवेंट्स अनफोल्ड होते हैं। दूसरा, उन सब एक्टिविटीज़ का, उन सब डायलॉग्स का, उन सब वैचारिक मतभेदों का जो भी कैरेक्टर्स के बीच में होते हैं, उसका एक और सांकेतिक मतलब होता है और एक और कहानी चल रही होती है जो अपने थ्रू हमें कुछ समझाना चाहती है। सो, एक सरफेस लेवल पे कहानी चल रही है और एक सिंबॉलिक लेवल पे। तो ये एक नया स्टाइल है स्टोरी टेलिंग का, जिससे आप लोग रूबरू होंगे इस comic book के ज़रिए। तो W W three world war three इस comic book की जो कहानी है वो भी इसी तरीके से यहाँ पर चल रही है, जहाँ पर आपको मुख्यतः दो किरदार देखने को मिलेंगे जो कि शतरंज के बिसात पर विश्व युद्ध से जुड़ी हुई जुड़े हुए कारणों को, विश्व युद्ध से जो भी संभावनाएं जुड़ी होती हैं वर्ल्ड वॉर से, और जो उसकी विभीषिका होती है जब वर्ल्ड वॉर हो जाता है उसके बाद वो पीछे लाशों का अंबार लग जाता है और काफ़ी इकोनॉमिकल और साइकोलॉजिकल जो बुरा प्रभाव, इम्पैक्ट वो छोड़ जाता है विभीषिका अपने पीछे, तो उसके बारे में चर्चा करते हुए दिखाया गया है। और जो इसका सबटाइटल है अ Philosophical Conflict, एक दार्शनिक द्वंद्व, वैचारिक मतभेद, जो जो भी डिबेट होती है तो बिल्कुल एप्ट है, बिल्कुल सही तरीके से रिप्रेजेंट करती है कॉमिक्स का जो एसेंस होता है इस कहानी का। और यहाँ पर आप पाएंगे कि जैसे जैसे आप इस कहानी से गुजरेंगे, ये जो जर्नी है आपकी, जब पढ़ेंगे आप इस कॉमिक को, तो आप पाएंगे कि ये डिफरेंट डिफरेंट विचारों का एक आदान प्रदान हो रहा है। हर एक व्यक्ति अपने लेंसेज के थ्रू दुनिया देख रहा है, चीज़ों को देख रहा है और जस्टिफाई कर रहा है उन चीज़ों को। सो, काफ़ी अच्छी तरह से बुनी हुई कहानी है, ये आपको सोचने पर मजबूर कर देती है। आप हर एक डायलॉग को ना सिर्फ पढ़ते हैं बल्कि वो आपके जहन में घर कर जाती है और आप एकांत में बाद में उसके बारे में फर्दर और भी कुछ सोचते हैं, मनन करते हैं, चिंतन करते हैं। So it's a good story line. Art work के लिए मेरे पास uh, कुछ भी अच्छा नहीं है कहने के लिए, I am sorry for that. कहानी इसका इकलौता मजबूत पक्ष है और कहानी की ठीक उल्टा इसका आर्ट वर्क है। मतलब जितनी शानदार इसकी कहानी है, आर्ट वर्क उतना ही फीका और चाइल्डिश सा बन पड़ा है। कहानी पढ़ने के दौरान मेरे मन में ये विचार बार बार आ रहा था कि अगर आर्ट वर्क थोड़ा भी बेहतर होता तो ये comic book एक बेहतरीन पैकेज के रूप में सामने आ सकती थी।
काफ़ी मतलब जगह मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग लगा। आ, निरंतरता का अभाव था। कुछ एक पैनल्स हैं बीच बीच में जहाँ पे अच्छे से आर्टवर्क बन पड़ा है, लेकिन एक निरंतरता का अभाव है। काफ़ी मतलब आप इसको इग्नोर नहीं कर सकते, इतना औसत दर्जे का काम हुआ है। आ, हाँ, एक चीज़ अच्छी है कि विजुअल अपील की मैं बात करूँ तो लेटरिंग का काम बहुत अच्छा हुआ पड़ा है। आ, हमारे बुलसाई के रविराज आहूजा ने यहाँ भी अपनी छाप छोड़ी है और एक अच्छे लेटरर के रूप में अपनी उपस्थिति दर्ज करा रहे हैं। उनका लेटरिंग स्टाइल अब कुछ जाना पहचाना भी लगने लगा है। So overall good job. Favourite panels की अगर मैं बात करूँ तो थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ा मुझे, बट टाइटल कवर मैं कहूँगा डेफिनेटली अच्छा बन पड़ा है। सो कॉल्ड सभ्य समाज में जो एक false knowledge, propaganda, war, famine के बीच फंसा हुआ ये एक आधुनिक मानव जो आप देख रहे हैं, बहुत अच्छे तरीके से इसका चित्रण किया हुआ है। और दूसरा आर्टवर्क ये मुझे अच्छा लगा, ये प्रिंस ऑफ डार्कनेस है uh, जिसको सिंबलाइज करता है ये कैरेक्टर, तो इसका चित्रण मुझे अच्छा लगा। और ये जो फ्रंट पेज है जहाँ पे ये दो क्वालिटीज़ को डिफाइन करते हुए दो कैरेक्टर्स हैं, एक है प्रिंस ऑफ डार्कनेस और उसके साथ में है इसकी लेडी लव, जो लव को सिग्निफाई करती है। बाकी तो मुझे इस पूरी कॉमिक्स के सभी पैनल्स देखने के बाद बावजूद कुछ भी खास पसंद नहीं आया, सो मैं अपना केस यहीं रेस्ट करता हूँ। बात करते हैं साइज़, प्राइस, पेजेस और नॉवल्टी की। सो, मैं एक स्टैंडर्ड साइज़ की कॉमिक्स लेकर बैठा हुआ हूँ यहाँ पर और थोड़ा सा आपको साइज़ कंपैरिजन दिखा देता हूँ। सो स्टैंडर्ड साइज़ की कॉमिक्स से तो काफ़ी बड़ी है ये, लॉन्ग साइज़ फॉर्मेट में पब्लिश करा हुआ है इसको। और राज कॉमिक्स में संजय गुप्ता द्वारा जो भी लॉन्ग साइज़ में कॉमिक्स लाई जा रही है उससे अगर कंपेयर करें तो 19-20 का फ़र्क है, बहुत थोड़ा सा साइड से और ऊपर से आप देखें तो बहुत कम अंतर है, ऑलमोस्ट सेम साइज़ की हैं। और प्राइस इसका देखें तो टू फिफ्टी वन रुपीज़ है, दो सौ इक्यावन रुपये। और कहानी की हम बात करें तो टोटल 43 पेजेस की स्टोरी लाइन है। और नॉवल्टीज़ के साथ कोई नहीं है, बट वो आपको खलेगा भी नहीं, क्योंकि देखिए जब तक कोई पात्र फेमस ना हो जाए नॉवल्टीज़ में मज़ा नहीं आता है। सो वही बात यहाँ भी लागू होती है, so you don't miss the novelty as much. तो अब अगर मैं अपने फाइनल वर्डिक्ट के बारे में बात करूँ तो ये जो comic book है इसकी स्टोरी लाइन गज़ब की है, बहुत ही कंपेलिंग स्टोरी लाइन है। कहानी को बहुत ही संजीदा अंदाज में बताया गया है और ये आपको सोचने पर विवश कर देती है कि आपके आसपास का जो माहौल है, खासकर मॉडर्न टाइम्स में, आ, वो काफ़ी चैलेंजिंग है। मतलब हर एक पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज़ जो आपके आसपास घटित हो रही है बहुत फास्ट हो रही है, with no guarantee for a definite future. Future secure नहीं है, uh, जिस तरह का डायनामिक इन्वायरमेंट आपके आसपास है। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं, आप बहुत खुले uh, तरीके से इस माहौल को, इस इन्वायरमेंट को असेस कर सकते हैं। सो कहानी बहुत ज़बरदस्त है, आर्ट वर्क औसत दर्जे से भी नीचे का है, जो कि आपको चुभता है, बहुत चुभता है। क्यों? क्योंकि मूलतः जो ये कॉमिक बुक्स होती हैं, ये एक विजुअल आर्ट फॉर्म है। मतलब आप इसकी एक विजुअल अपील होनी चाहिए। अगर आपका आर्ट वर्क ही थोड़ा गड़बड़ है तो बात नहीं बनेगी। आर्ट वर्क के मामले में कोई भी कोताही बरतना <laughs> ये ये एक्सेप्टेबल नहीं है साहब। सो नसीर साहब बिल्कुल सही कहते हैं, ये एक्सेप्टेबल नहीं है, यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं। सो बट ख़राब आर्ट वर्क के बावजूद मैं कहूँगा कि आप इस कॉमिक बुक को खरीद सकते हैं, क्योंकि purely for the for for one reason जो कि इसकी स्टोरी लाइन है। बहुत ही अच्छी स्टोरी लाइन है। आ, आपको जो कहानी आज की डेट में आपको सोचने पर विवश कर दे आई थिंक वो ख़रीदने लायक है। तो उस तरीके से मैं इस कॉमिक्स का मतलब सपोर्ट करूँगा। बाकी एक छोटी सी एडवाइस मेरी ये है कि इसको पढ़ते वक्त ध्यानपूर्वक पढ़ें क्योंकि आ, मैंने क्या गलती करी थी फ़र्स्ट टू टाइम्स जब मैंने इसको पढ़ा क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था तो रात को सोने से ठीक पहले मैं लेट कर पढ़ रहा था। सो लेट कर पढ़ने की जो आदत है बहुत ख़राब होती है क्योंकि बीच बीच में अगर आपको झपकी लगती है तो एक दो पैनल्स या कुछ एक डायलॉग मिस हो जाते हैं तो कंटिन्यूटी टूट जाती है। और मेरे साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ, जो कहानी का एसेंस होता है वो बार बार मुझसे मिस हो रहा था। सो वो सब आप ना करें। पंद्रह मिनट लगेंगे fifteen minutes I mean I think all it will take you to read this comic book. तो आप आराम से पढ़ें, शांति से पढ़ें, एकाग्रता के साथ पढ़ें, तो आपको ये कहानी का ना सिर्फ एसेंस समझ में आएगा बल्कि आपको मतलब काफ़ी फूड फॉर थॉट मिलेगा। आ, मतलब अगर आप एक थिंकिंग पर्सन हैं, आपको आ, सोचते हैं आप चीज़ों को लेकर एकांत में, तो आपको काफ़ी कुछ मिलेगा मटेरियल सोचने के लिए। बहुत कम ऐसा होता है कि हम कॉमिक बुक को आ, आ, इतनी संजीदगी से लेते हैं, या मैं लेने के लिए कहता हूँ, क्योंकि कॉमिक बुक बेसिकली एक एक एस्केप रूट होता है, तो जो कि आपके रियल लाइफ की जो भी सीरियसनेस होती है उससे आपको एक दूर थोड़ा सा वेलकम ब्रेक देता है। लेकिन ये फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली आपकी रियल लाइफ का ही डिपिक्शन है जो भी आपके आसपास हो रहा है। तो just do give it a read, it's it's a nice comic book और एक अच्छा एफर्ट है फर्स्ट कॉमिक बुक के लिए। So all the best to this new publishing house and मैं चलता हूँ दोस्तों, जल्दी आपसे मुलाकात करूँगा फिर से। Bye bye.